हाय एवरीवन, हजारीबाग समाहरणालय में समाज कल्याण शाखा के अंतर्गत कुछ पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और इसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन दसवीं पास रखा गया है और आवेदन शुल्क सबसे बड़ी बात है जो फ्री फ्री है। तो आवेदन शुल्क फ्री है, तो अगर आप इसके लिए आवेदन करते हैं तो आपको कोई शुल्क नहीं चुकाना होगा। और और अप्लाई का कैसे करना है, ऑनलाइन अप्लाई होगा, इसके लिए एक वेबसाइट दिया है, वहीं पे आप जाके अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। तो Collectorate Hazaribagh में समाज कल्याण शाखा के अंतर्गत विज्ञापन। तो डिटेल में बात करते हैं क्या है। अगर ऐसा देखा जाए तो विज्ञापन कोई खास नहीं है, तो लेकिन तो जो विज्ञापन है तो विज्ञापन है, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो समाहरणालय हजारीबाग समाज कल्याण शाखा सखी वन स्टॉप सेंटर हजारीबाग में विभिन्न पदों के विरुद्ध सेवाएं प्राप्त करने हेतु विज्ञापन। तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वन स्टॉप योजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है। तो इस योजना के अंतर्गत हिंसा से पीड़ित महिलाओं को सखी वन स्टॉप सेंटर में एक छत के नीचे पुलिस सहायता, कानूनी सहायता एवं परामर्श, चिकित्सा सहायता, मनोसामाजिक परामर्श, अस्थायी आश्रय आश्रय इत्यादि उपलब्ध कराया जाता है। तो इसके अंतर्गत हजारीबाग में भी एक सेंटर खोला गया है। तो कौन कौन से पद हैं? केंद्रीय प्रशासक जो केवल महिलाओं के लिए है, केस वर्कर केवल महिलाओं के लिए, परामर्शदाता केवल महिलाओं के लिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और महिला पुरुष दोनों इसके लिए अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं, सिक्योरिटी गार्ड इसके लिए महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं, और एक पोस्ट है बहुउद्देशीय सहायक केवल महिलाओं के लिए। तो टोटल कितने पद हैं? बारह पद है। तो बारह पदों के लिए आवेदन माना मांगा गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी, आप कौन सा पद के लिए कैटेगरी क्या है। इसके आप देखते हैं वेतनमान क्या है और योग्यता। अगर केंद्रीय प्रशासक के लिए आप आवेदन करते हैं जो केवल महिलाओं के लिए है, तो इसके लिए मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से सामाजिक कार्य में स्नातकोत्तर यानी कि पीजी होना चाहिए। इसके अल, अगर इसके अलावे किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विधि में स्नातक यानी कि लॉ की डिग्री होना चाहिए, लॉ से ग्रेजुएशन। इसके अलावा कार्य अनुभव के बारे में भी बात किया गया है। मिनिमम पाँच साल का अनुभव होना चाहिए। महिला महिलाओं के विरुद्ध हिंसा जैसे मुद्दों पर कार्य करने का पाँच साल का अनुभव होना चाहिए। इसके अलावा कुछ और अनुभव क्या की बात किया गया है, किसी सरकारी अथवा गैर सरकारी संस्था परियोजना से परामर्शदाता के रूप में कार्य करने का न्यूनतम एक वर्ष का अनुभव। और इसके लिए वेतनमान कितना है, तीस हज़ार रुपये पर मंथ। और और बता दूं, ये जो विज्ञापन जारी किया है किया गया है इसमें आपसे एक वर्ष फिलहाल काम लिया जाएगा। अगर आप बढ़िया काम करते हैं, अच्छे से आपको कार्य के आधार पर फिर से आगे रिन्यूअल किया जा सकता है। इसके बाद केस वर्क है, इसमें तीन पद है केवल महिलाओं के लिए। इसकी भी योग्यता क्या है, पीजी चाहिए सामाजिक कार्य में और लॉ की डिग्री चाहिए और तीन सालों के लिए एक्सपीरियंस चाहिए। इसके लिए वेतनमान बीस हज़ार रुपये है। इसके अलावा क्या है, परामर्शदाता है, एक पद केवल महिलाओं के लिए। इसके लिए योग्यता क्या है, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में सामाजिक कार्य, नैदानिक मनोवैज्ञानिक में स्नातकोत्तर यानी कि पीजी चाहिए। इसके बाद अनुभव तीन साल के लिए अनुभव चाहिए इस क्षेत्र में कार्य करने का। किसी सरकारी या एनजीओ में कहीं भी अनुभव चाहिए। इसके लिए वेतनमान पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ है। इसके बाद क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वर्कर एक है, केवल इसमें महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए योग्यता क्या है, कंप्यूटर साइंस अथवा सूचना प्रौद्योगिकी में ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसके बाद तीन सालों के लिए अनुभव चाहिए किसी भी क्षेत्र में। Data management, processing document, web based reporting format एवं वेब कॉन्फ्रेंस विषय पर कार्य करने का तीन वर्ष का अनुभव। इसका वेतनमान कितना है, पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ। इसके बाद क्या है, बहुउद्देशीय सहायक, इसके लिए तीन पद है जो केवल महिलाओं के लिए रिजर्व है। इसमें योग्यता क्या है, किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिक पास, इसमें केवल आपको दसवीं पास होना अनिवार्य है। इसके बाद सहायक या अनुसेवक के रूप में कार्य करने का मिनिमम तीन वर्षों का अनुभव चाहिए। इसके लिए वेतनमान कितना है, दस हज़ार रुपये पर मंथ। इसके बाद क्या है, सिक्योरिटी गार्ड, तीन पद है, इसके लिए महिला पुरुष दोनों एलिजिबल हैं, इसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए योग्यता कितनी है, दसवीं पास है। जिला स्तर, राज्य या जिला स्तर के सरकारी या प्रतिष्ठित संगठन में सुरक्षा कर्मी के रूप में कार्य करने का दो साल का अनुभव, यानी कि कोई भी संस्था से आप सिक्योरिटी गार्ड हैं, दो साल से जुड़े हुए हैं, तो आप इसके लिए सिक्योरिटी गार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको वेतन कितना मिलेंगे, दस रुपये, दस हज़ार रुपये पर मंथ। इसके बाद बात करते हैं आयु सीमा की गणना कब होगी, एक एक दो हज़ार इक्कीस से। तो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से आयु सीमा की गणना होगी। तो मिनिमम एज कितना है, मिनिमम एज है पच्चीस वर्ष और मैक्सिमम एज, एज देख सकते हैं पैंतीस, सैंतीस, अड़तीस, चालीस। इसके लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन कर, कैसे करना है, ऑनलाइन मोड है। तो इसके लिए आवेदन करने के लिए आपको एक वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट क्या है, W W dot requirement dot jharkhand dot G O V dot in, वहाँ पे जाना है। इसके बाद वहाँ पे कुछ आपको डॉक्यूमेंट्स, आपके पास जितने योग्यता का डॉक्यूमेंट्स, अपना स्थानीय प्रमाण पत्र, अगर आप कैटेगरी वाइज है तो कैटेगरी का प्रमाण पत्र और जो आपके पास अनुभव है इसको अपलोड कर, अपलोड करना है अपने सेल्फ अटेस्टेड करके, अपना साइन वेरीफाई अपने से वेरीफाई करके अपलोड करना है। और इसके लिए आवेदन शुल्क नहीं देना है और जो कार्य अनुभव क्षमता है इसे भी अपलोड करना है। और सबसे बड़ी बात यहाँ साफ साफ लिख दिया है, सेवाओं के लिए योगदान की तिथि से यह अनुबंध एक वर्ष के लिए होगा। इसके बाद सेवा अवधि का विस्तार सेवा प्रदाता के संतोषप्रद कार्य प्रदर्शन तथा योजना अंतर्गत कार्य की आवश्यकता के आधार पर की जाएगी। अगर आप अच्छा कार्य करते हैं और अगर इसको आगे भी कार्य करवाना की ज़रूरत रहेगा तो आपका अनुबंध बढ़ाया जाएगा, लेकिन फिलहाल एक वर्ष के लिए होगा। और आखिरी तिथि कब है आवेदन करने की, 18 जुलाई 2018। तो 18 जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हैं।
यहाँ देख सकते हैं जिला समाज कल्याण पदाधिकारी हजारीबाग, उप विकास आयुक्त डीडीसी हजारीबाग का हस्ताक्षर से जारी हुआ है। अगर ऑनलाइन करने जाएंगे तो ऐसा आपको फॉर्मेट मिलेगा, तो फॉर्मेट भी देख सकते हैं। अगर इस विज्ञापन को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो telegram चैनल ज्वाइन करके आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और पढ़ लीजिए क्या है। कोई खास नहीं है, आप अपना डिटेल डालना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालना है, कहाँ से कब पास किए हैं, क्या ग्रेड आया, परसेंटेज जो आया। इसके बाद अन्य एडिशनल कोर्स है तो ये भी सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद अनुभव वाला भी सबमिट करना है। आपके पास कौन कौन सी भाषा की जानकारी है, हिंदी, इंग्लिश आप पढ़ना जानते हैं, लिखना जानते हैं, बोलना जानते हैं, तीनों जानते हैं तो कैसा आपका है, एक्सलेंट है, गुड है, एवरेज है। हिंदी में कैसा है भाषा में ज्ञान, ये भी आपको देना है। इसके बाद क्या भरना है, उसके बाद झारखंड के अन्य रीजनल लैंग्वेज जानते हैं, खोरठा, कुरमाली जो है, संथाली, मुंडा, उरा, कुड़ुक, जितना भी भाषा जानते हैं अगर जानते हैं तो इसमें आपको कैसा है। इसके बाद कंप्यूटर की जानकारी क्या है, एमएस ऑफिस की जानकारी है, इंटरनेट, ईमेल, टेली की जानकारी है। इसके अलावा अन्य कंप्यूटर के में जानकारी है उस तो कैसी जानकारी है, एक्सलेंट है, गुड है, एवरेज है, इसका भी रिमार्क यहाँ देना है। इसके बाद आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना है आपको, आपका कार्य अनुभव आवेदित पद के लिए किस तरह उपयुक्त है उसे लगभग 100 से 150 पदों में लिखें। अगर आप सिक्योरिटी गार्ड के लिए आवेदन कर रहे हैं तो 10वीं पास इसके लिए योग्यता है, तो इस पर आपको 100 से डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है कि कैसे हम इसको रक्षा कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं। तो आप अगर सिक्योरिटी गार्ड में आप ऑलरेडी हैं तो आपके पास जान रख सकते हैं। अगर आप किसी सरकारी संस्था या उपकरण में कार्यरत हैं प्रेजेंट टाइम में तो इसका यहाँ जिक्र कर देना है। इसके बाद डिक्लेरेशन है उसको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे साइन कर देना है। इसके बाद सबमिट कर देना है। तो आप इस आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं telegram चैनल में जाके। यहाँ पे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस इन पदों के लिए एलिजिबल हैं तो आवेदन कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि इसका शुल्क कोई भी आवेदन शुल्क नहीं है। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक पुराने वीडियो को देखते रहिए।